हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Commerce guruji पर। और आज की वीडियो में हम लोग आपका स्टार्ट करने जा रहे हैं dissolution of a partnership firm, जो कि बोर्ड के लिए आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि इसमें एंट्रीज बहुत पूछी जाती हैं जिनमें बच्चों को दिक्कत आती है। तो इसको हम काफ़ी अच्छे से क्लियर करेंगे और सारे कंसेप्ट को बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे। Dissolution of a partnership firm. Dissolution of a partnership firm का मतलब क्या होता है कि जो भी पार्टनरशिप का एग्जिस्टेंस था उसे ब्रेक कर देना, उसे खत्म कर देना, या तो पार्टनर्स द्वारा या कोर्ट द्वारा। या तो कोर्ट ने ऑर्डर दिया है या पार्टनर्स की सहमति थी, कंसेंट थी, उसके हिसाब से आपका जो फर्म है वो डिसॉल्व हो रहा है। डिसोल्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप, उनके बीच में जो साझेदारी थी वो खत्म हो रही है। तो जब यह साझेदारी खत्म होती है तो हमारे डिसोल्यूशन में कुछ अकाउंट्स होते हैं जिनका हमें सेटलमेंट करना पड़ता है। कौन-कौन से होते हैं, क्या-क्या करना पड़ता है, वो सीखेंगे हम लोग। बट उसको जानने से पहले मैं आपको एक पॉइंट क्लियर करना चाहूँगा जो कि बहुत बार डिफरेंस में पूछा गया है कि डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में क्या फ़र्क है। डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप का मतलब है कि उसमें बस जो पार्टनरशिप का एग्रीमेंट है उसमें चेंज आएगा, पार्टनरशिप खत्म नहीं होगी, है ना। इसमें क्या होगा, जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो क्लोज नहीं होगा, इसमें डिसोल्यूशन नहीं होगा, फर्म कंटिन्यू रहेगी, है ना, और इसमें कोर्ट का कोई इंटरवेंशन नहीं होगा। डिसोल्यूशन ऑफ अ फर्म का मतलब है कि पार्टनरशिप ही खत्म हो गई, बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज कर दिए जाएँगे या करने पड़ेंगे, है ना। तो ये फर्क होता है, अ, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। तो हम, हम वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं treatment of losses. Treatment of losses में क्या होता है, लॉसेस में इंक्लूड होता है कि जो हमारी कैपिटल है उसमें डेफिशिएंसी आई तो वो ऐसे पेड की जाती है, पहले प्रॉफिट में से पेड की जाती है, फिर कैपिटल में से पेड की जाती है, और फिर अगर ज़रूरत पड़े तो जो हमारे पार्टनर है वो इंडिविजुअली प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में झेलते हैं। ये तो हमारा ट्रीटमेंट ऑफ लॉसेस। देन आता, देन आता है हमारा एसेट्स। जो फर्म के पास एसेट्स होती हैं उनका क्या किया जाता है। जो फर्म के पास एसेट्स होती है उनको फर्म क्या करती है, सेल करती है, और सेल क्यों करती है? सबसे पहले वो जो थर्ड पार्टीज हैं यानी कि आउटसाइडर, उनका लोन पेड करने के लिए, देन किसी पार्टनर का लोन ले रखा है, पार्टनर ने फर्म को लोन दिया था वो पेड करने के लिए, फिर कैपिटल पेड करने के लिए, और कुछ बच जाता है तो पार्टनर्स प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में इसको बांट लेते हैं। ठीक, तो जो हमारा पहली बात डेप्ट होता है, कर्जा होता है, एक कर्जा हम कहते हैं फर्म्स डेप्ट और एक कर्जा होता है प्राइवेट डेप्ट। फर्म्स डेप्ट का मतलब ये होता है कि ये वो कर्जे होते हैं जो कि फर्म ने किसी आउटसाइडर पार्टी से लिए हैं और जो पार्टनर्स हैं वो जॉइंटली लायबल हैं या सेवरली लायबल हैं उसको पेड करने के लिए। इस पेमेंट के लिए जो फर्म की प्रॉपर्टी है वो पहले अप्लाई करी जाएगी, ठीक है ना। और प्राइवेट डेप्ट क्या होते हैं? प्राइवेट डेप्ट होते हैं हमारे वो डेप्ट जो कि पार्टनर ने पर्सनली लिए हैं किसी दूसरे पर्सन से, ये पार्टनर पर्सनली लायबल होता है इस कर्जे के लिए, है ना। तो ये सारी चीजें ली जाती हैं और इसमें प्राइवेटली पेड पहले होता है, प्राइवेटली जो एसेट्स हैं वो पहले ली जाती हैं। तो अब हम आते हैं आपकी मेन बात पर कि जो आपका डिसोल्यूशन है उसमें हमको ट्रीटमेंट क्या-क्या करना पड़ता है। डिसोल्यूशन, डिसोल्यूशन में हमें एक बनाना पड़ता है रियलाइजेशन अकाउंट, जिसमें हम एसेट्स और लायबिलिटी को ट्रांसफर करते हैं और फिर उनका ट्रीटमेंट करते हैं। फिर हमें बनाना पड़ता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, फिर हमें बनाना पड़ता है loan account, partners loan account. अगर हम फर्म ने पार्टनर से कोई लोन लिया था तो वो बनाना पड़ेगा, और फिर आपका कैश और बैंक अकाउंट। ठीक, तो हम समझते हैं सबसे पहले रियलाइजेशन अकाउंट। रियलाइजेशन अकाउंट आपका बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि इसमें कुछ एंट्रीज होती हैं जो आपके बोर्ड में आती ही आती हैं, है ना। तो इसमें सबसे पहले आपसे अगर पूछा जाए कि जो एसेट्स होती हैं, सारी एसेट्स, सारी एसेट्स का मतलब इवन गुडविल भी इसमें इंक्लूड करी जाएगी, लेकिन इसमें क्या चीज नहीं आएगी सर? कैश बैलेंस और बैंक बैलेंस नहीं आएगा क्योंकि ये ऑलरेडी कैश में कन्वर्ट है। फिक्टिशियस एसेट्स नहीं आएगी, जो हम डमी एसेट्स होती है हमारी, होता तो खर्चा है लेकिन उसे एसेट्स की तरह ट्रीट करा जाता है। एक्यूमुलेटेड लॉसेस नहीं आएँगे, ठीक है ना। तो जितनी भी एसेट्स हैं उनको सबसे पहले रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड में ट्रांसफर किया जाता है।
रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड में। जैसे कि मान लीजिए ये रियलाइजेशन अकाउंट है और इस रियलाइजेशन अकाउंट का ये डेबिट साइड है। यहाँ जितनी भी एसेट्स हैं उनको पहले डेबिट साइड में ट्रांसफर किया जाता है, गुडविल भी, लेकिन कैश वगैरह बैंक बैलेंस को छोड़कर, फिक्टिशियस एसेट्स को छोड़कर, एक्यूमुलेटेड वगैरह चीज़ों को छोड़कर, ठीक। उसके बाद एक चीज़ ध्यान रखनी है, अगर कोई एसेट्स है जिसके अगेंस्ट में कोई प्रोविजन बना हुआ है तो उस एसेट्स को जो ट्रांसफर किया जाता है वो उसके बुक वैल्यू पर किया जाता है। फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा जो हमारे डेप्टर्स हैं होते हैं उन पर किसी किसी क्वेश्चन में प्रोविजन आपको शो करता है। मान लीजिए डेप्टर्स हैं दो लाख के और आपको नीचे दे रखा है प्रोविजन, लेस प्रोविजन दस हजार रुपये, तो ये बाहर दिखाएगा एक लाख नब्बे हजार। लेकिन जब आप इसको रियलाइजेशन में ट्रांसफर करेंगे तो इस अमाउंट से करेंगे, डेप्टर्स के अमाउंट से, ठीक। तो हमारी जो गुडविल अपीयर होती है सर, उसको भी हम ट्रीट करते हैं, उसको भी हम रियलाइजेशन में डालते हैं, ठीक है ना, उसको भी हम ट्रीट करते हैं, उसको भी रियलाइजेशन में डालते हैं। तो अब हमें क्या होता है, रियलाइजेशन का मतलब क्या होता है, रियलाइजेशन का मतलब ही क्या होता है कि जो एसेट्स है वो रियलाइज होगी यानी बेची जाएगी, ठीक। तो अभी मैं आपको जो चीज बताने वाला हूं काफी ध्यान से समझिएगा एसेट्स के बारे में। एसेट्स को ट्रांसफर करते हैं तो हम रियलाइजेशन के डेबिट साइड में डालते हैं, जी सर। एसेट्स या तो सेल होगी, या तो सेल होगी या फिर कोई पार्टनर ले जाएगा। अगर एसेट सेल होती है तो आपके पास क्या आएगा, पैसा आएगा, जाहिर सी बात है। बैंक अकाउंट को क्या करोगे, डेबिट करोगे, और सीआर में क्या आएगा, रियलाइजेशन अकाउंट। क्योंकि जब हम एसेट्स को ट्रांसफर करते हैं तो रियलाइजेशन के डेबिट साइड में, और जब वो एसेट जाती है, बेच रहे हैं या जो भी कर रहे हैं तो क्रेडिट साइड में, लेकिन एसेट्स का नाम नहीं लिखते, नरेशन में लिख देते हैं। अच्छा सर अब ये बताइए, अब ये तो हमने एसेट्स बेची, पैसा आया तो बैंक अकाउंट डेबिट कर दिया, क्या हो उस केस में जिस केस में एसेट्स को सेल नहीं करा, किसी पार्टनर द्वारा टेक ओवर कर लिया गया, यानी कि जो एसेट्स है वो कोई पार्टनर ले गया, तो पैसा तो आया नहीं, क्या आया, वो पार्टनर ले गया, तो जो भी पार्टनर ले जाता है उसे हम क्या करेंगे, मान लो ए ले गया कोई चीज, तो A's capital account D R to realisation. ये दो एंट्री होंगी, पहली वाली एंट्री जब एसेट्स आपकी सेल होगी और ये वाली एंट्री जब आपकी एसेट्स कोई पार्टनर ले जाएगा। आपको क्वेश्चन में दिया हुआ कि किसी लायबिलिटी को पेड करने के लिए आपने उसे वो एसेट्स दे दी और अगर वो पूरी की पूरी लायबिलिटी सेटल हो गई तो उस केस में हम कोई भी एंट्री पास नहीं करते, नो एंट्री। तो यहाँ पर हम नो एंट्री पास ले नहीं करते क्योंकि ना ही कुछ आया और ना ही हमारे पास से कुछ गया। लायबिलिटी थी वो पेड हो गई और एसेट्स थी वो चली गई। अब हम बात करते हैं लायबिलिटीज की। मैंने आपको बताया था जितनी भी एसेट्स होती हैं वो रियलाइजेशन के डेबिट साइड में आती हैं और जितनी भी लायबिलिटी होती हैं, लायबिलिटी का मतलब एक्सटर्नल लायबिलिटी, यानी कि वो लायबिलिटी जो आउटसाइडर की है। आउटसाइडर मतलब जैसे आपके क्रेडिटर्स, जैसे bills payable, bank overdraft, outstanding expenses, loan partner को छोड़कर, उस पर्सन को छोड़कर जो उस partnership में है, उसके अलावा किसी का भी लोन हो, चाहे पार्टनर की वाइफ का लोन हो, पार्टनर के फ्रेंड का लोन हो, वो भी हमारे इसमें आएगा। प्रोविजन भी हमारा इसमें आएगा। प्रोविजन कौन कौन से? Provision for depreciation, provision for bad debts, provision for discount and debtors, investment fluctuation fund. जी हाँ, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड तक आएगा। कहाँ? रियलाइजेशन के क्रेडिट साइड में। ठीक, लेकिन क्या नहीं आएगा? एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट नहीं आएगा, रिजर्व फंड नहीं आएगा, प्रॉफिट का क्रेडिट बैलेंस नहीं आएगा। ठीक, और क्या नहीं आएगा? जो रिजर्व है, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, वो हमारा कहाँ जाता है? पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में जाता है। जो लायबिलिटी है प्रोविजन वाली, वो यहाँ आती है जिस अमाउंट पर बनी है। कोई लोन होगा रिलेटिव का, इस, हमारे जान पहचान वाले का, ये एक एक्सटर्नल लायबिलिटी है, ये आता है क्रेडिट साइड में। और अगर वो सेम लायबिलिटी जैसे कि वाइफ का लोन या किसी रिलेटिव का लोन, ये एक टेकन ओवर कर लिया है किसी पार्टनर ने और पूरा का पूरा अमाउंट कर लिया है, तो वो भी हमारे क्रेडिट साइड में शो करेंगे। किसी पार्टनर से लोन लिया है, मान लो पार्टनर थे ए बी सी, ए ने फर्म को लोन दिया है, तो ये थर्ड पार्टी की लायबिलिटी नहीं है, ये रियलाइजेशन में नहीं आएगी। ठीक है ना, क्लियर है? ये रियलाइजेशन में नहीं आएगी। अब आपको, अब आपको एक चीज याद रखनी है, अगर क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट दे रखा है और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड दे रखा है, उस केस में इन्वेस्टमेंट तो हमारी एसेट्स है, रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड में आएगी। उस केस में इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड आपका कहाँ आएगा? इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड आपका सीआर साइड में आएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट नहीं दे रखा, उस केस में आपका इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड यहाँ नहीं आएगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में बांट दिया जाएगा। ठीक, क्लियर है? लायबिलिटी का भी क्लियर हुआ जी सर। अब लायबिलिटी वाली बात समझेंगे। पहले तो मैं आपको बता दूँ कि जैसे एक आता है वर्कमैन कंपनसेशन का एडजस्टमेंट, वर्कमैन कंपनसेशन का एडजस्टमेंट, उसमें क्या होता है, ये स्पेलिंग यहाँ गलत हो गई, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। अब मान लीजिए रिजर्व आपका दे रखा है साठ हजार का, मान लीजिए, ठीक, रिजर्व है साठ हजार का और क्लेम आ गया बत्तीस हजार का। इस केस में क्या करेंगे, ये जो बत्तीस हजार का क्लेम है ये कहाँ डालेंगे, रियलाइजेशन अकाउंट के क्रेडिट साइड में डालेंगे। ठीक, वर्कमैन कंपनसेशन बत्तीस हजार कहाँ डालेंगे, क्रेडिट साइड में डालेंगे, और इसका जो पेमेंट करेंगे वो हमारा कहाँ जाएगा, रियलाइजेशन के डेबिट साइड में, और जो रिमेनिंग अमाउंट है अट्ठाईस हजार वो कहाँ जाएगा, पार्टनर्स में बांट दिया जाएगा। लेकिन अगर आपको सिर्फ वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व दे रखा है तो वो यहाँ कहीं नहीं आएगा, वो हमारे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, ठीक है ना। अब आपको क्या याद रखना है, एंट्रीज, बहुत ही मेन और खास बात। अब मैंने आपको एसेट्स की एंट्री तो बता दी। अब देखिए एसेट्स की एंट्री क्या बताई भाई, जब हम एसेट सेल करेंगे हमारे पास पैसा आएगा, कैश या बैंक अकाउंट या टू रियलाइजेशन। ठीक, अगर अब हमें समझना है कि कोई एसेट्स पार्टनर ने एसेट्स पार्टनर टेक ओवर कर लेगा तो partners capital account DR to realisation. अब यहाँ बात आई लायबिलिटी की। लायबिलिटी सर हमने ट्रांसफर तो कर दी है ना, अब लायबिलिटीज का पेमेंट या तो फर्म करेगी या पार्टनर करेगा। तो अगर एक्सटर्नल लायबिलिटी यानी कि वो लायबिलिटी जो आउटसाइडर की है वो लायबिलिटी पेड करेंगे तो ये बताओ बैंक या कैश हमारे पास से जाएगा, वो कहाँ आएगा, क्रेडिट साइड में, यानी एंट्री क्या होगी, realisation account DR to realisation account DR to cash या बैंक, और नरेशन में करेंगे कि क्या लायबिलिटी पेड करी है। कोई आपको थर्ड पार्टी की लायबिलिटी दे रखी है और क्वेश्चन में ये नहीं दे रखा कि पेड करी है या नहीं, फिर भी आपको वो लायबिलिटी पेड करनी है। सर क्या हो अगर पार्टनर ने उस लायबिलिटी को पेड किया हो, फर्म ने नहीं करी हो, तो यहाँ टू कैश या बैंक की जगह क्या आ जाएगा, उस पार्टनर का नाम जिस पार्टनर ने वो लायबिलिटी को पेड किया है।
ठीक, अब आपको बहुत से केस ऐसे आ जाते हैं कि क्रेडिटर्स थे, उनको कुछ एसेट्स का अमाउंट दे दिया, बाकी पैसा कैश दे दिया। तो मैंने क्या करा, तो मैंने आपको बताया है कि अगर क्रेडिटर्स का कुछ एसेट्स देकर या कुछ भी देकर फुल सेटलमेंट हो गया है, कुछ भी पैसा नहीं बचा है, तो तो नो एंट्री। और, और अगर कुछ पैसा बच गया है तो जितना पैसा पेड किया है उतने पैसे से ही एंट्री करी जाती है। वो डिपेंड करता है रियलाइजेशन टू कैश, और अगर कोई पार्टनर देता है तो रियलाइजेशन टू पार्टनर का नाम। ठीक, क्लियर है बेटा? तो अभी मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट एंट्रीज के बारे में डिस्कस करता हूं रियलाइजेशन की, जो कि आपको बहुत देखने को मिलेगी, है ना। पहली एंट्री, जहां पर रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पेड करे हैं फर्म ने, realisation expense are paid by firm on its own behalf, उनको ही पेड करने थे और उन्होंने ही करे, तो एंट्री क्या होगी, realisation account DR to cash या बैंक। ठीक। Second, expenses are paid by a partner और फर्म, फर्म बिहाफ, यानी कि पेड तो करने थे फर्म को, लेकिन फर्म के बिहाफ पर किसने कर दिया, पार्टनर को कर दिया। तो अब एक तरीके से क्या होगा, एंट्री वैसे क्या होती, रियलाइजेशन टू कैश या बैंक। अब यहां पर एक्सपेंसेस किसने करे, पेड पार्टनर ने करे हैं, किसको पेड करने थे, फर्म के बिहाफ पे कर दिए। एंट्री क्या हो जाएगी, realisation account DR to partners capital account. तो ये तो सिंपल सी हो गई। तो आपको क्वेश्चन में दिया हो तो अभी आप ऐसे ही कर लेंगे। उसके बाद और क्या हो सकता है कि जो एक्सपेंसेस हैं वो फर्म ने पेड करे हैं पार्टनर के बिहाफ पर, और उसने कहा था कि वो ये एक्सपेंसेस बियर करेगा। तो यहां पर क्या होगा कि जो पार्टनर है, जिस पार्टनर को पेड करने थे वो एक्सपेंसेस, उसका क्या होगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डीआर। जिस पार्टनर को पेड करने थे, जिनके बिहाफ पे फर्म ने पेड कर दिया, उसको डेबिट, और फर्म के पास से क्या गया, कैश या बैंक अकाउंट। ठीक है ना। अब और क्या एंट्री हो सकती है, जब पार्टनर को आपने एक फिक्स्ड अमाउंट दिया है कि हम आपको इतना पैसा देंगे और जो भी एक्सपेंसेस होंगे या जो भी एक्चुअल एक्सपेंस होंगे वो आप बियर करोगे। ठीक, इस केस में हम क्या एंट्री करते हैं, realisation account DR to partners capital account. जब हम पार्टनर को एक फिक्स्ड अमाउंट दे रहे हैं सारे एक्सपेंसेस के लिए, उसमें भी हम एंट्री क्या करेंगे, दो एंट्री होंगी आपकी। चाहो तो आप realisation account DR to partners capital और partners capital account to cash या बैंक। अब ऐसा हो जाए कि एक्सपेंस पेड करने थे एक्स को और पेड कर दिए वाई को, यानी कि इसमें क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक्स को पेमेंट करना था, वाई ने कर दिया, तो इसमें एंट्री क्या होगी, पार्टनर जिसको एक्सपेंस बॉन्ड करना था वो आएगा डेबिट साइड में, और पार्टनर जिसने पे किया वो आएगा क्रेडिट साइड में। तो ये सारी कुछ इंपॉर्टेंट एंट्रीज थी जो रियलाइजेशन को लेकर आपसे पूछी जाती हैं और आपको सारी जानना जरूरी है, ठीक है ना। तो इसमें क्या होगा, तो आई होप आपको सारी एंट्री क्लियर हो गया होगा। उसके बाद हम ये देखते हैं कि रियलाइजेशन में प्रॉफिट हुआ या लॉस। अगर प्रॉफिट हुआ है तो realisation account DR to partners capital account, और लॉस है यानी कि डेबिट बैलेंस है तो partners capital account DR to realisation. तो ये सारी थी हमारी एंट्रीज की बात। तो रियलाइजेशन में क्या डीआर में आता है, क्या सीआर में आता है, वो यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा। अब रियलाइजेशन अकाउंट के बाद हमारा बनता है partners capital account. Partners capital account तो आपको खैर मालूम ही है कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हमारे पार्टनर्स द्वारा एक तरीके से बनाया जाता है और इसमें पार्टनर्स के होने वाले फायदे और पार्टनर्स के होने वाले नुकसान को डाला जाता है, ठीक है, डेबिट साइड और क्रेडिट साइड में। तो सबसे पहले मैं डेबिट साइड की बात करूं पार्टनर के, तो अगर पार्टनर्स का कैपिटल का ही कोई डेबिट बैलेंस दे रखा है तो वो यहाँ आ जाएगा। प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस दे रखा है तो वो यहाँ डिस्ट्रीब्यूट होगा। एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस है तो वो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के डेबिट साइड में आएगा। किसी पार्टनर ने किसी एसेट्स को टेक ओवर कर लिया है तो वो यहाँ आएगा, एसेट टेक ओवर। रियलाइजेशन में लॉस हुआ तो वो डेबिट साइड में आएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ बात की जाए तो बाई बैलेंस पार्टनर्स की पुरानी कैपिटल जो अगर दे रखी है वो, या क्रेडिट बैलेंस दे रखा है वो, जनरल रिजर्व दे रखा है, सीआर साइड आएगा पार्टनर्स कैपिटल में। प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस दे रखा है तो वो सीआर साइड में आएगा। वर्कमैन कंपनसेशन फंड दे रखा है, है ना। रियलाइजेशन में कोई लायबिलिटी टेक ओवर कर ली किसी पार्टनर ने, वो आएगी क्रेडिट साइड में। रियलाइजेशन में प्रॉफिट हुआ वो आएगा, और फिर हम बैलेंसिंग करते हैं। अगर आपका डेबिट साइड का बैलेंस ज़्यादा है पार्टनर्स का तो क्रेडिट साइड में यानी कि वो पैसा और लाएगा, और अगर क्रेडिट साइड का बैलेंस ज़्यादा है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का तो उसे इतना पेमेंट मिलेगा। तो ये तो उनका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट होता है। तो हमारे जितने भी general reserve, reserve fund, profit and loss, workman compensation fund, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है ना। अब हमें क्या होता है कि कौन-कौन सी चीज़ कब कब जाती है। जनरल रिजर्व हमेशा बांटा जाता है, वो कभी रियलाइजेशन अकाउंट में नहीं आता। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व जब आता है जब इन्वेस्टमेंट है, है ना। अगर आपका इन्वेस्टमेंट आपके बैलेंस शीट में है तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व भी रियलाइजेशन अकाउंट में आएगा, नहीं है तो नहीं आएगा। वर्कमैन कंपनसेशन की कोई लायबिलिटी है तो वो कंपनसेशन में उसमें रियलाइजेशन में आएगी, वरना नहीं आएगी। Contingency reserve partners capital account में आता है, रियलाइजेशन में कभी नहीं आता। मशीनरी रिप्लेसमेंट फंड सेम आपका इन्वेस्टमेंट वाले कंसेप्ट की तरह, है ना। तो आपको मालूम ही है फाइनल सेटलमेंट का मतलब क्या होता है कि जब पार्टनर पैसा लाएगा तो एंट्री क्या होगी और ले जाएगा तो एंट्री क्या होगी। तो आपका रियलाइजेशन अकाउंट हो गया, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हो गया, उसके बाद बनता है पार्टनर्स लोन अकाउंट। इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा, बहुत सी एंट्रीज में आ जाता है कि भाई फलाना पार्टनर से और उससे फर्म ने लोन लिया था, उसका पेमेंट कर दिया। तो बेसिकली जब कोई लोन पार्टनर ने दिया है फर्म को तो वो पेड करा जाएगा, और क्योंकि ये आउटसाइड लाइबिलिटी नहीं है, ये आफ्टर द आउटसाइड लाइबिलिटी का पेमेंट किया जाता है, तो इसको हम पार्टनर्स लोन अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, ना कि रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए एंट्री बनती है partners loan account D R, और फर्म के पास से क्या गया, पैसा गया। किस केस में रियलाइजेशन में अमाउंट आ सकता है वो आपको समझना है। लोन अकाउंट कैसे बनता है बेसिकली, जैसे मान लो क्यू का लोन था तो ये पापा वाला फॉर्मेट बन जाएगा, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट, जो अमाउंट था वो बाई, यानी कितना लोन था वो बाई बैलेंस बीडी, और जितना पेड करा तो to bank loan paid off. लेकिन आपको एक चीज़ कुछ याद रखनी है कि जो लोन है उसका अमाउंट कितना था और लोन हमने पेड कितना करा है, है ना। यानी कि आपको क्वेश्चन में, आपको किसी किसी क्वेश्चन में दे रखा होता है कि भाई जो हमारा लोन है उसका अमाउंट था पचास हज़ार, लेकिन लोन सेटल, लोन का सेटलमेंट हो गया चालीस हज़ार में, तो कितने का फ़ायदा हो गया, दस हज़ार का फ़ायदा हो गया। कहाँ जाएगा पार्टनर, वो रियलाइजेशन अकाउंट के सी आर साइड में। किसी का लोन था पचास हज़ार का, वो ब्याज के साथ देना पड़ रहा है बावन हज़ार का, तो दो हज़ार का लॉस हो गया, कहाँ जाएगा, रियलाइजेशन के डेबिट साइड में। इस केस में वो ट्रांसफ़र होता है, वरना नहीं होगा। तो ये तीन अकाउंट हो गए। तीन अकाउंट के बाद आपका एक लास्ट अकाउंट होता है जिसे हम कहते हैं बैंक अकाउंट या कैश अकाउंट। ये सेम आपका बैलेंस शीट की तरह होता है, मतलब जैसे कि आपकी बैलेंस शीट टैली करती है, बैलेंस शीट बराबर आती है, सेम वैसे ही आपका ये आपका बैंक अकाउंट भी या कैश अकाउंट भी बराबर आता है। ये साइड होती है डेबिट साइड और ये साइड होती है क्रेडिट साइड। तो इसमें क्या होता है, अगर आपको क्वेश्चन में ही कैश इन हैंड या बैंक बैलेंस, वो कैश एट बैंक या बैंक बैलेंस दे रखा होता है एसेट साइड में, उसको हम यहाँ डालते हैं टू बैलेंस करके। उसके बाद कोई एसेट सेल हुई है और फर्म ने मतलब बेची है तो फर्म के पास ही पैसा आएगा, तो उसको हम डेबिट साइड में डालते हैं।
कोई पार्टनर ऐसा है जिसका डेबिट साइड का बैलेंस ज़्यादा था तो वो पैसे लेके आएगा, तो उसका बैलेंस भी यहाँ डालेंगे डेबिट साइड में, ठीक। अब इसका जस्ट उल्टा, अगर आपको बैंक ओवरड्राफ्ट दे रखा है बैलेंस शीट में तो वो यहाँ आएगा। रियलाइजेशन में लाइबिलिटी पेड करी फर्म ने वो यहाँ आएगी क्रेडिट साइड में। पार्टनर का लोन पेड करा है वो यहाँ आएगा, ठीक। उसके बाद कोई लाइबिलिटी पेड करी वो आएगी, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पेड करे वो आएगी, है ना। ये सारी चीज़ें यहाँ आएंगी। और कोई पार्टनर्स ऐसा है जिसे पेमेंट करना, यानी कि पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाया है और क्रेडिट साइड का वैल्यू ज़्यादा है डेबिट साइड से, है ना, तो उस केस में क्या होगा, पार्टनर्स को पैसा मिलेगा और वो यहाँ आएगा, ठीक। और इतना करने के बाद आप लोग मैच कर देंगे। मैच करने के बाद आपका ये बैंक अकाउंट क्लियर हो जाएगा। इसे करने के बाद आपका मेमोरेंडम बैलेंस शीट टाइप आता है, जो कि आपके कोर्स का हिस्सा नहीं है इस साल। आपको मेमोरेंडम बैलेंस शीट यानी कि अगेन बैलेंस शीट नहीं बनानी है। तो डिसोल्यूशन में आपका बेसिकली देखा जाए तो एंट्री ही मेन है, और एंट्री मैंने आपको बताया कि कहाँ कौन सी एंट्री आएगी। I hope इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर भी कोई दिक्कत हो तो मेरा व्हाट्सअप नंबर मेरे अबाउट सेक्शन में है, वहाँ आप मुझसे क्लियर कर लीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, love you all of you.